हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ला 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 निदियानह आए निदियानह आए फड़नेचाय बच्चा सोजाए बच्चा सोजाए नहीं सोजाए तो फड़ में चाए काम बेका अरामसे कैसा रिसोट है यह लगता है हम अकेली आए है यह तुम तुम बड़े खुश हो रहा थे ओफिसे फ्री हॉलिड़े पैकेज मिला है देखो क्या मिला है अरे यार बंद पड़ा हुआ था अभी फिर से रेनोवेट हुआ है पता नहीं क्या लेकर गाने लगती हो और तुम को मा कुछ भी फ्री ही मिलता है ना तो तुम उसे चिपक जाते हूँ पाबा होटल लो गुड़ अरे आप लोग आगे आए आए आप हमारे पहले मिमान आप कॉन मेरा नम मत्या है यहां का कैयटे करो इस रिसोर्ट की देखरेक में करता हूँ यहां पे सिर्फ हम ही लोग है और क खाने का सामान में कुछ लेकर आप अब यह कौन है यह रिसोर्ट में काम करती है बहुत अच्छी कुप है रात को बच्चे को अच्छे से पकड़कर सोना रात को अकसर यह खेलने चले जाते हैं उसके साथ रात को बच्चे को अच्छे से फकड़ कर सोना रात को अक्सर ये खेलने चली जाते हैं उसके साथ मेरे बच्चे को बूरे जा रही है तकलीप क्या है दुझे तेखने दो नसाब कितना प्यारा पच्चा है यी ना जाने कब तक यह याह रहेगा कब याह रहे हैं? मधभ? क्या उपह रहे हैंым? मध्या! इस वारत को मेरे सामने से अटा वरना मॉठा! निकल सबसécने! आठा हुँचे चलो अभी हम रोम में चलते हैं चलो बिल्ट यह अपने बेटे को खो चुकी है यहीं पर बस अब दिन रात अपने बेटे को धूनते रहती है क्या हुआ इसके बच्चे को इसका बच्चा किड्नेप हुआ है इसी होटिल से किड्नेप? कि एक बच्चा चोर है वो बस यहीं कहीं रहता है मैं चाबी भूल गई अच्छा बेटा मैं अभी हाती हूँ चाबी लेके ओके? अभीर अभीर तुम कहीं मत जाना ओके? नो मस्तिक मैं जदी से आती हूँ अभीर? अभीर तुम के अभीर कहा है? तुम अभीर कहा है? कमरे के बाहर चाबी पूल गेती लो? अभीर अभीर तुम कहा है? अभीर? अरे जल्दी चलो अभीर कहा है डिक हम अभीर तो मेंहाट पर दो फॉड़िगी ती अभीर यहां चोड़ा सथ जवर गया अभीर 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 अभी creation अभीर छाकलेट कशोला लेकर गया कशोला लेकर गया उसे नहीं, कंचोला मेरे बेटे को नहीं लेडा सकता अभीर, अभीर, वोड़ा बैट चल्गे किदर कंचोला, आज तो में ऐसे नहीं छोड़ूंगे बैली आथि 1 2 2 cie अबी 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 अब्य 1 बी अबी आ़ियोर सब एक, ''S Katie काच होग एक पिजमे और एक काच चुआ होग आ ωिठ गार बतास्य कुऺतर ऑनत picnic काच आ अद। वार्ण! वार्ण! वार्ण्छ नहीं कहां चला किया प्लीज उसे टूटें! मैंने उसे पहले ही जगा ठीक रही है वो बताने कहां चला किया? प्लीज से नोड़िये, प्लीज रिलाक्स, एपड़। साब, गंचोला ने है अवीर का किटनैप किया है ठीक वैसे, जैसे मेरे बेटे का किटनैप किया था एक मनेट, एक मनेट जाका तुमने? तुम्हारा बेटा भी किटनैप हो आए? हाँ साब, कंचोला ने मेरे बेटे का भी किटनैप किया था आस तक नहीं में अच्छा, एक बात बता शिवाने के सिर्फी जो चोट है, वो कैसे होई? साब, वो हम कंचोला के पीछे-पीछे बाहा गाए कंचोला रुचावाई! वैश? साब अचानक किसी ने, किसी ने इन पर वार कर दिया? जैसे चिल्लाई, हम आवाज सुनकर उस तरफ गए मेम साब मेम साब आप ठेक तो है न? साब, इनके पती का मिलना मुश्किल है क्या? मुश्किल है मतलब? इधार है साब कुछ दिकाना है मैं गॉड हाक साब, जब वो वन्ष के चिल्लाने के आवाज आई न वहाँ ज़ारीों में यह आप पड़े हुए थी वमें लगता है यह आप वँच्की है और यह बात अमने अभी तक शिवानी को बताई नहीं है क्या, वँच्तिया रहि, यह वँच्टिया नहीं हो त्सी वाज़ने हो नहीं हो उतकता वाज बन्च की आठाएज पर बन्च की नहीं सब्सक्राइब बन्च कहा है औसका बेटा बीपी गाया है बहीं तो ओओ देह तुम लोग जंदल में जाओ इहां वेखोन की रहा है बन्च की आठे यहां ते निकाली गई होगी सर, बहुत अजीब बात है यहां उसकी आख निकाली और उसे कई और लेगे लेकिन वो कंचोला बाप बेटे दोनों को ले किसे गया होगा किसी एक आत्मे का काम नहीं है फेड़ी मुश्किल है चलो आगे देखते हैं सर, किन्यापर ने हाग क्यों निकाली एक बार वो में जाए उसी से पूछ लेना ओके सर एँ चंडल के अंदर ये घर चल कर पूछते हैं शारिस से कुछ देखा हो सर, सर कंचोला भी तो सकता है तयार हो सर, यहां तो कुछ में नि? श्ष् अरे यार अभी तो गोली चल जाती तुम तो गल्ती से भी मुझ पर गोली नहीं चलाओगे पुरा जंगल चान मारा है वो बच्चा कहीं भी नहीं दिखाई पड़ा सिरो बच्चा ही ने वंच को भी किड्नाइब कर लिया कंचोला में अब पीछी छोड़ गया है, उसकी आँख वंच की आँख? यहां वंच की आँख में लिया है मैं अच्छा और वंच को लिया कि वो जादा दूर तक नहीं जा सकता यहीं कहीं आसपासी होना चाहिए पर के अंदर तो कोई भी नहीं है उस तरब भी कोई नहीं दिखा तीछे देखते हैं चलाओ तब यह देखिए बहुत सारे जुतों के निशान इदर ही जाने सर पानी में ढिर सारे सुखी हुए पत्ते और यहां तो आसपास हरिया लिये अंजी लगता है अंदर किसी की लाश है तुल्ट प्लिज जल्दी से आपर आजाओ वहां बाच तो पड़ा नहीं क्या हो किया हो कि प्लिज जल्दी से आजाओ कंचोला बच्चा चोरे साब मेरे बेटे को भी वह ऐसे उठाकर ले गया था यह कंचोला कबसे है यहां पर मेरा मतलब है तुम कंचोला के बारे में कबसे सुनते आ रहे हैं वह तो नहीं पता साब लेकिन हाँ वो हमेशा हमेशा मावस्या की रात को ही आता है मेरा बेटा भी मेरा बेटा भी अमावस्या की रात को बाहर सो रहा था और वो उसे उठाकर ले गया मैने बहुत ढूना साब बहुत ढूना पर वो नहीं मिला एज ए एपर खियोगा नहा हुआ था खियोगा है तो वंच है, फानी गंदर ठेहन से बांध के रखा दा, प्राकि लाज बाहर ही ना है, तर पहले इसकी आख निकाल दी और प्रिस इस तरह डूबो थी, कंचोला करना क्या चाहता था, बच्चे की किड्नैपिंग या वंच का खून, एक बात उसाफ है, सिर्फ बच्चे की प्रिस नापिंग करना तो मक्सब नहीं था, इक अंचोला के साथ कोई ना कोई सो जरूर मिला है, अन्या और पूर भी यहां जंगल में देखते हैं, एक है, हम लोग इस लाज को रिसॉर्ट में ले जाते हैं, वंच, वंच वंच तुमें क्या हुड़ी है, वंच तुमें इस शिवानी इसने अब तक अपने बेटे अबीर के अबारे में बोला तक नहीं है, जबकि अबीर भी वंच के साथ साथ किड्नाप हुआ, अब वंच तो इस हालत में मिला है, पर अबीर, अबीर का क्या, उतो उसे याद ही नहीं कर रही है, कि वो कहा है, हां? सर, अबीर शिवानी का बेटा है ही नहीं, हां सर, अबीर को शिवानी और वंच ने गोद लिया था, चाह, तो ये बात है, इसलिए शिवानी को अबीर के बारे में इतना दुख नहीं है, पर भी सर, है तो वो मा ही, बच्चे को तो गोद लिया है उसने, हां, सर अबीर दो पहले ही इन्होंने अभीर को गोद लिया था काँ पे खुश्ते है दोनों सर शीवानी बता रही है कि उसको यह हालीड़ी पैकेज उसको ओफिस ने दिया है ओफिस से नोट पॉसिबल सर सर हमारा एक छोटा सा कटलरी का बिसनस है कः दुश्टराय अ sóगी और कमपणई का इतना टर्नोवर है कि ऐसे एंप्लवज को हॉलीड़ी पैकेज देते है सर यह बत तो सिर वinaçãoश को पताती और यो तो मर चुका है को एक होलीड़ी पैकेज किस ने दिया त्हा यह कैसे बता चलेगा सर यह हॉलिडे पैकेज जिसने भी दिया उसका मकसद यही था अभीर को किड्नाप करना और वंच का खून करना ना देया बिल्कुल सही है और जिसने भी यह प्लानिंग किया न वो यहां मौजूद था उसे ने नौफिट का गड़ा खोद की भी रखा था शी इतना निक कंचोला को देखा कंचोला का स्केज बनवातेश से यह इतना साज श्रिंगार करके किड्नापिंग करने के लिए ता यह बात कुछ गले नहीं उतर रही है किड्नापिंग करने से जञ्यादा खुद को छुपानी यह ऐसी बात लगती है सर 써र शेस एडीय से पिछले एक मैंे में कोई बच्चा रिटनाप हुआ है कोई भी बच्चा किद्नाप नहीं हुआ मतलब अभी ये चार बच्चों के किड्नापिंग के कानी जूट है किड्टनाप रिटना इस्सिर्फ एक ही बच्चा आपी है शेतना ने हमसे जोट बोला है सहर, शेतना और मातिया दोलो गया भी उस रिसोर्ट में नहीं है यह लो वार सर रिसोर्ट का माली के अनिर रह in India में नहीं रह दो और शिर्ट अविर की कड़नापिंग को कंचोला सीरिल क कड़नापिंग दिःखाना जॉयता था और मकसद था, वंच का खून. यह कंचोला कब से दिखाई पड़ रहा था उस जगे? दो हथे पहले? दो हथे पहले. और दो हथे पहले तो अभीर को गोद लिया गया था, वंच और शिवानी ने? सर, इसी दो हथे में वंच को भी हॉलिड़ पैकेज मिला था, उस रेसॉर्ट का. मजलब अभीजित? यह अभीर का गोद लेना ही वंच की मौत का कारण है. पता लगाना पड़ेगा, अभीर को कहां से अडॉप्ट किया गया था. तो हुआ फिकाला हुआ। असंग, वंच की आख ने कुछ बताया? उसकी लाश की कुछ का? सब ने बोला बस, आख ने भी बोला और लाश ने भी मूदा. बस, इस के सर पर एक हलकी सी चोट का निशान है, जिससे लगता है, कि पहले किसी ने इसके सर पर वार करके इसे बेहोश किया बेहोशी की आलत में इसकी आख निकाली और बाद में इसे पत्थर से बांद कर पानी में बानी मतलब पानी में डुबाने से पहले वंश जिन्दा था आपस और आख ने क्या बले इसकी आख जिस चाकू से निकाली ग इसे चीज नाइफ कहते हैं और और क्या बता चाले बॉस उस चाकू के कुछ महीन महीन टुकड़े बहुत बहुत बारीक बारीक टुकड़े इसके आहँ पर मिले नो सर पुराना चाकू होगा तो जंग के निशान होंगे नहीं पूर्वी ये जंग के पार्टिकल्स नहीं है बस उस चाकू पर क्रोमियम प्लेटिंग की गई थी लेकिन प्रोसेस पूरा नहीं होगा था उसकी फिक्सिंग और बफिंग नहीं की गई थी पॉलिशिंग नहीं की गई थी और इसी लिए क्रोम के छोटे-छोटे महीन टुकले इसके आँपर आ रहे है ये देखो आए है इसका मतलब है ये चाकू अभिजेत किसी इलेक्ट्रोप्लेटिक फैक्टि में इसी लाया गया है जहां पर क्रोमियम की प्लेटिंग उती है क्रोमियम की सर यह वंज जिस कंपनी में काम करता है वहां पर भी तो चाकु छुरी बनती है अपने लिए चाकु तो लाया नहीं होगा ज़रूर कोई फैक्टरी का याद में होगा देखिए जिस चाकु से वंज की आँख निकाली थी वो एक चीज नाइफ है चीज नाइफ और वो नाइफ वो चीज नाइफ बिल्कुल फ्रेश प्लीटिंग की हुई है लेकिन पॉलिश नहीं जैसे की ये नाइफ इसको पॉलिश नहीं किया गया है ना ये प्लेटिंग का काम आपके है होता है ना हाँ सर लेकिन आप कहा चाते हैं त्यूंकि जिस चाकु से वंज की आँख निकाली गई है वो इसी फैक्टरी का है उनी ने व चाकु यहीं से लिया था इस्क्यूज मी तो क्या आप लोग हम पर शकर है आप लोग यहीं काम करते हैं इसलिए आप से पुछताच की जा रहे हैं सर ऐसे तो वंज की वाइप शिवानी वो भी यहां आदीजाती रहती थी अब उनसे पुछताच क्यों नहीं करते हैं किससे पूछताज करनी है, किससे नहीं, यह हम तय करेंगे, आप नहीं, समझें? लेकिन एक बात अच्छी तरह से याद रखना, बंश का खूल, उसके किसी नजदीक, आस पास के खास आदमी ने किया, किसी खास आदमी ने, और वो चाकू, वो इसी फैक्टरी में बना है. सर्म ने सारे अडॉप्शन होम चेक की, और सारे कोर्ट के रिकॉर्ड्स भी चेक की, अबिर को कभी अडॉप्ट किया ही नहीं गया था. अबिर कभी अडॉप्ट हुआ ही था? मतलब वंच और शिवानी ने सब से यूड बोला या है. जी सर्, अबिर के असली माबाप, हिमन और जया, इनकी तीन हफते पहले एक रोड अक्सिडेंट में मौत होगा. और सर्, अबिर के फादर, एक अरभपती बिजनिसमेंन थे. ओ, मतलब करोडो का मालिक बन गया यह बच्चा, अबिर. हर कोई उसके पास पहुशने की कोशिश करेगा ही करेगा. लेकिन ये शिवानी और वंच बीच में कैसे आगए है? सर, वंच और शिवानी ने अबिर के माबाप के जाने के बाद, उसको एड़प करने के लिए कोर्ट में एप्लिकेशन दे रखी थी. सर, और भी कोई था, जो अबिर को अड़ॉप करना चाहता था. अच्छा, कौन था? सर, हिमन की चचेरी बेहन, यानि अबिर की बुआ, डॉली. जिसकी वज़े से वंच और शिवानी को अबिर की कस्टेडी ने मिल पारी थी. लेकिन उन दोरों ने सबको ये बुलना शुरू कर दिया था, कि हमने अबिर को गोद ले लिया है. पुर्वी, उस बुआ जी को तो लेकर आई हो तो, उसे यहां ले आँ. सर, अबिर की कस्टेडी मिलना मतलब करोणों की कस्टेडी मिलना. समाल की. अरे? आपके बुआँ, आप किसी बुआँ. ये दिन रात ऐसी ही जुमती रहती है. आप पाइन. दौली जी, आप अबिर कुमार की बुआ है. बुआ? बुआ तो अचार राने मार कर चले गई थी. अभी तक वापस ही नही आये? आपकी बुआ में, आप किस की बुआ, अभीर की? काहे मेरा बतीजा, मेरे जिगा कर सुक्रा, मेरा कलेजा, मेरे से जोरे की चाभी, मेरा कहने का मत्दब मेरे दिल की चाभी, काहे? सथर, यह डॉली कुछ जादा ही प्यार दिखा रही है, अभीर के लिए? वो तीन हाफते पहले ना, मेरे भाईया बाभी काहे रैचलर में गुजर गए, उसके बाद मैंने कोट से बहुत गुजारिश की जो मेरे बतीजे को मुझे गोद लेने दो, लेकिन कोट ने माना ही ने, मेरे बतीजे को शिवानी और वंश बगा कर लेके गए, मैंने ये वंश और शिवानी, इन्होंने सब से जूट बोला, अभीर को एडॉप्ट किया ही ने और उसे रिसॉर्ट लेकर आए सर, ये अभीर के माबाप का कार एक्सिडेंट हुआ था, जिस तरह की ये मैडम दीख रही है, इन पर शक करना गलत नहीं होगा सर, ऐसे के लिए कुछ भी कर सकती है और अब जब ये वंश अभीर को अडॉप्ट करने वाला था, तो हो सकता है इसी ने वंश को मार दिया हाँ, और हम अभीर की जान बचा सकते है शुवाने शुवाने ये उसे कुछ हो तो नहीं गया सर, सर लगता है भागे अब से एड़ी पीछे पढ़ती है तो मुझरिम भागी जाते है तुर्वी, शीवाने को फोन ट्राइक करो अगर इस कंचोर्णा ने वंश का खूम किया है तो शीवाने को भी नहीं छोड़ेगा भाँ सर, फोन तो ही ही चोड़के भी तुर्वी, पोन उठाँ और हाँ, शीवानी बन कर बात करना, समझे लेना अलो शीवानी तेरा बाई-बाई बोलने का टाइम आजाएगा अगर तुने मेरी बात नहीं बानी तो मैंने पैचानने नहीं, आप कौन? मैं कौन हो यह जानना जरूरी नहीं, अगर तुम यह चाती हो कि अभीर भी मिल जाए और तुम्हारा रास किसी को पता भी न चले तो बांच करोड रुपे लेकर आ जाना, जा मैं कहूंगा और अगर कोई चालाखी की तो मैं तुम्हारी एक नहीं दोनों आखे निकाल दूँगा अब लेकिन, लेकिन मैं तुमसे मिलने आउंगी कैसे, CID मेरे पीछे पड़ी है, अगर पकड़ी गए तो? अरे लड़की हो, बुर्खा पहल लेना, घूंगा डोड लेना, कुछ भी करो लेकिन मुझे पाच करोड दे देना ठीक है, आना का है? बी ब्लॉक, चार नंबर बस्टॉक वहाँ एक बड़ा सा डस्टमिन रखा होगा, उसमें पैसों का बैक डाल देना ठीक, तीन बज़े तीन बज़ गया है, उर्वी आजा उर्वी, समाल के है प्रीक करता लाग हम धिसे वहाँ प्राव झाल यहाँ वहाँ प्रीक करता है प्रुक प्रुक यह कुछ गरबड़ लग रहा है यही तो नहीं है पार पास चेक करने आए कोई खत्रा है क्या यही है जहाँ झाए उए लग में आए रहा है एक वो श्यार है ना अंदर वो बच्चा हो सकता है अबी पुरवी अंदर जाने कर अब जब से पहले पच्चे को अपने कभजें पे ले लेना यह प्ट यह लेड़ी आंगार आब आगारे क्यल कितम होगा तुमारा तुमारा शतिन? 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 लगता है जहर तीया क्या है? यह है पिन कर निशान पॉइजन गंज से लगता मार दिया जतेन किसने क्या हिए जतेन बेवश है आमबलेस बलाते है शायचान बच्चा है पंगच यह प्यादा निकला आसले खिलाडी कोई और है आपिजीट आँजीट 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 यह देखो यह देखो यह द्रेस यह हैट यह दस्ताने यह विग, दाड़ी और यह जतेनी कंचोलत होनी है हाँ यह जतेन के मॉबाइल में करें, कोई इंटर्वीव है हमारा? बता रहा है यहाँ जो चाप खड़ी रहा हूँ माम शीवानी कहा है? वास्पिटल में मेरा पती जब मिल गया? अरे, सर, कंचोला पकड़ा गया? सर, वंश, वंश का खुणी पकड़ा गया? और जतिन, जतिन कहा है? ना जतिन यहाँ आ सकता है ना कंचोला है क्योंकि जतिन पर हुआ है हमला और कंचोला उसे तो पकड़ लिया होगा ना आप लोगोंने, अब तक मैंने कहा हना उस पर जान लेवा हमला हुआ लेकिन सर, आपने तो कहा था कि जतिन पर जान लेवा हमला हुआ है कंचुला यह अपर उन ही आसकता क्योंकि जतिन ही कंचुला है ओटढ़की जतिन कर रहा था इस सब के पीछे उसी का हाथ है ओड़की पीछे जतिन का ही हाथ था इस जुर्म की शुरुवात हुई आभियर के माबाप करोड़ पती माबाप की मौत के बाद जैसे उनकी मौत हुई अभिर बन गई वो सोनी की चिडिया जिसे सब लोग हासिल करना चाहते थे शिवानी वंच और डॉली शिवानी और वंच ने अभिर को अपने कबजे में तो करी लिया पर कोई ऐसा था कुई ऐसा था जो इस बात से नाराज था इतना नाराज कि उसने एक साजिश रची उसने सीरियल किड्नैपर की कारणी बनाई इससे उसके उपर कोई शक्त ना कर सके वंच को खतम करके उसने शिवानी से पैसो की डिमांड की उसे लगा कि किसी को पता नहीं चलेगा कि वंच की मौत हो गई है लेकिन हमने उसका खेल बिगाड दिया वंच की लाश हमें मिल चुकी थी उसके पूरे खेल से परदा उड़ गया खुनी को पता चल चुका था कि उसका खेल खतम हो चुका है तो उसने सोचा कि पूरे नहीं जितने पैसे मिल जाते हैं उतने लपेट के भाग जाता हूं जातिन के पर जान लेवा हमला हुआ था इसका मतलब ये है कि खुनी कोई और है कभी नहीं ताजी क्या लगता आपको कौन हो सकता है खुनी मैं सुन मैं कुछ नहीं जानती सो हाँ आप कैसे जानेंगे आपने तो कुछ की आई नहीं हाँ लेकिन आपने बड़ी उत्सुपता से हमें ये बात बताई थी कि ये शिवानी अबेर की सगी मानी आश्वान जी ज़रा पताई तुसे ये वश को आफिस से हॉलिडे पैकेज किस ने दिया था सुन मुझे मुझे कुछ नहीं पता सुन अजीब बात है सर किसी को कुछ भी नहीं पता है पर पूरी साजिश के तार तुम लोगों से ही जुड़े हुए नहीं से और कौन हो सकता है आपकी करोणों के चाविज हो ले किया हुए सर मैं ठीक से खड़ी नहीं हो खड़ी नहीं हो सकती मैं क्या किसी को मारूंगी सर प्लीज मुझ पर तो शक मत कीजिए सर मैंने कुछ नहीं किया अब बचे है अब इस तरह मेरे दरफ क्यों देख रहे हैं बताते हैं रतिंजी सब बताते हैं अराम से बताते हैं बात है कि कुनी अपने आपको बड़ा शातिर समझता है उसने शिवाने को फोन किया पैसो के लिए अब फोन उठाया हमने भली जतिन ने फोन किया था जतिन तो मामुली प्यादा था असली मास्टर माइंड वही पर बैठा था छुपकर जहां से फोन किया गया था बताओं कौन हैं? प्राइवेट नमर में नाम नहीं आता लेकिन उसके लोकेशन का पता किया जा सकता है Mr. Lathar मैंने पैसो के लिए जतिन को शिवानी के घर पर फोन करने को कहा था लेकिन उसी वक्त शिवानी मेरे पास आ गई मैं.. बहुत ही घबरा गया था मैंने जतिन का फोन कई भार ट्राइ किया लेकिन उस पेवकूफ ने फोन उठाया नहीं और और आप लोगों के चाल पर फुस गया है सर अभीर की किड्नैपिंग के साज़िश मैंने वंच और शिवानी ने मिलकर की थी अभीर के पैसो पर मेरा भी हग था सर लेकिन वंच और शिवानी ने मुझे किनारे लगाने की कोशिश की और इसलिए मैंने वंच को माँ डाला सर अभीर के असली माबाप हिमन और जया वो हमारे अच्छे दोस्त है सर उनका भी अभीर के इलावा इस दुनिया में कोई नहीं था सर उनके मरने के बाद कि सारी प्रॉपर्टी कि सारे पैसे का हगदार सिर्फ और सिर्फ अभीर था हाँ सर उनकी डॉली बेहन जरूर थी लेकिन यह हमेशा नशे में धुत रहती थी सर तो अपने स्वारत के लिए तुमने अभीर के माबाप का एक्सिडंट करवाया थे तो और मैं क्या करता सर आप भी बताईए मैं क्या करता हमारा सारा पिस्देस दूब रहता सर और हिमर और जया के इलावा हमारा कोई सारा नहीं बचा था सिर्फ यही एक चारा था हमारे पास इसलिए मैंने और जतिन ने मिलकर एक प्लैंग बनाया आओ जतिन आओ अगर तुमने अभीर के किटनैपिंग और वंच को मारने में मेरा साथ दिया तो तुम्हारी किसमत खुल जाएगे ऐसा करने से अभीर हमारे पास आजाएगा और वंच को रास्ते से हटा देके और उसके बाद वो लड़की शिवानी बखुद बखुद लाइन पर आजाएगी हमने शिवानी को डड़ा कर उससे सारे पैसे लेने की प्लैमिंग की थी और इसलिए वंच को रास्ते से हटाना बहुत ज़रूरी था सर जदिन साइको किटनैपर कंचोला बन जुका था सर लेकिन एक तिन उसकी मकान मालकी ने उसको जदिन से कंचोला बनते हुई थे इख लिया उसके जदिन ने अपनी मकान मालकी को भी माठाला पिर उसके बाद कंचोला बंकर उसमें पच्चे को किन्नाप करने का नाटा कर जा जा सब कुछ अच्छा जा रहा था, सब कुछ एक डम प्लैन के मुताविक जा रहा था लेकिन तभी आप लोग ने आगे सब बरबार कर दिया था हाँ, तुम जैसो के लिए ही हम हैं, CID, समझे हैं तुमनों तो यह नहीं सोचा होगा कि CID को वंच की लाश मिल जाएगी बस, वहीं से तुमारे खेल का खात्मा शुरू हो गया था यह मटे और चेतना, यह भी तुमारे इस प्लान में शामिल थै हाँ, सर, यह तुनों भी मेरे ही साथ थे, लेकिन, लेकिन इन्हों नहीं आपको वंच की आँग के बार में बताया बस, यही यही गल्ती की तुमारे लोगों ने आग दिखा कर और गरम वावक्त को नहीं पोटे तो तुम शाजशिवानी को भी मार डालते है अब तुम और तुमारे वो दो साथ ही आई, मठिया और चेतना जेल में सड़ते पैटना कुशी दीना में हॉस्पिटल से निकल कर शिवानी भी तुमारे साथ ही आएगी जेल में सब मिलकर नहीने प्लान्स बनाना फासी का ओर्डर आने तक और डॉली जी, अब ये, अबी, आपके पास नहीं रहेगा उसका ख्याल आप नहीं करेंगे, उसका ख्याल हम करेंगे और प्रया के झाल आपके रहएगी मिलकर झाल प्ला झाल